BPSC TRE 3.0 के लिए हम लोग इस समय प्रिपरेशन कर रहे हैं और इस प्रिपरेशन को अब आप चाहें तो 3.0 और 4.0 के अकॉर्डिंग लेकर चल सकते हैं। और इधर भी मैंने PYQ जो कि प्रीवियस ईयर अभी पेपर हुआ था, चाहे 3.0 का हुआ था, और आज मैं 2.0 कवर करने जा रहा हूँ। सिक्स टू एट के लिए हम इस प्लानिंग को कर रहे हैं, मतलब यहाँ पर यह जो अभी क्लास होने जा रही है फॉर द सिक्स टू एट अर्थात जूनियर लेवल के लिए होने जा रही है। और जूनियर लेवल में हम लोग यहाँ पर जो पिछला 2.0 हुआ था, इसके पहले मैंने 3.0 वाला जो मार्च में पेपर हुआ था उसको कंप्लीट करा दिया था। 2.0 को कवर करेंगे। 2.0 का पेपर पूरा पैटर्न उठाते हैं, उसके लेवल को समझते हैं, और इसमें केवल हम सब्जेक्टिव ही नहीं ले रहे हैं बल्कि कॉमन पार्ट भी ले रहे हैं। जो आपके जीएस सेक्शन में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसको भी हम कवर करेंगे और साथ साथ सब्जेक्टिव पार्ट भी इन्वॉल्व करेंगे। इस पेपर की कंप्लीट एनालिसिस करते हैं हम लोग, कैसे प्रश्न आ रहे हैं, कैसे लेवल के आ रहे हैं, और साथ साथ पूरी व्याख्या हम करते हैं। आप 3.0 के साथ साथ यहाँ पर 4.0 भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि अब हम 4.0 को भी लेकर कमिटेड ही होंगे, नहीं तो आपको श्योर ही हो रहा है कि अब आपका पेपर देख ही रहे हैं कि आपको कैसे कब देखने को मिल रहा है, और उसी आधार पर अपनी प्लानिंग को आप लेकर चलिए। और यह सेशन डेली रात को नौ बजे सॉरी दस बजे हो रहा है, तो आप सभी लोग लाइव रह करके सेशन को प्रतिदिन किया करिए, बिना मेरे बताए वीडियो जाए आप लोग तैयार रहा करिए, ठीक है। आइए मेरे साथ प्रैक्टिस करिए, प्रश्नों को देखिए, अपने आंसर्स दीजिए, डाउट्स रखिए और अपनी प्रॉब्लम्स रखिए। जो भी आपको डाउट या प्रॉब्लम हो उसको स्पष्ट करिए, उसी हिसाब से हम प्लानिंग करें, ठीक है। सबसे पहला हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। इधर जो 2.0 पेपर हुआ था पिछले साल TRE 2.0 के लिए, इस TRE 2.0 के मैथमेटिक्स का जो कॉमन पेपर था, जो जीएस सेक्शन में प्रश्न पूछे गए थे, वो ठीक ठाक लेवल थे। बल्कि मैं तो आपको कहूँगा जो 3.0 का पेपर हुआ था, जिसके लिए री एग्जाम की प्रिपरेशन आप कर रहे हैं, उसके जो पेपर का लेवल था इसके कॉमन पेपर से भी हल्का था। आपने अगर 3.0 देखा होगा, इसका पेपर ठीक ठाक स्टैंडर्ड हुआ था। और ये मान के चलना कि री एग्जाम होगा तो लगभग यही लेवल आपको देखने को मिलेगा जो लेवल को अभी आप फेस करने चल रहे हैं। तो सबसे पहले कॉमन पेपर के प्रश्नों को करिए, और हम इसको दो भाग में लेकर चलेंगे, एक से, एक सीक्वेंस बनाते हुए कि ऐसा क्वेश्चन कुछ आज हम लोग कवर करेंगे कॉमन पेपर और साथ साथ सब्जेक्टिव वाला, और कल मतलब एक और सेशन लेकर के इसको कंप्लीट करेंगे इस पूरे पेपर को। तो सबसे पहले कॉमन पेपर के सभी प्रश्नों को देखा जाए। पहला ही प्रश्न सोचो त्रिकोणमिति का है, और इस स्तर का प्रश्न जो इधर कॉमन पेपर में आया है, इस स्तर का प्रश्न अगर आपने देखा होगा मुख्य परीक्षा TRE 3.0 जो हुआ था उसमें जो है मेन पेपर में आया हुआ था। लिखा था थ्री टेन थीटा, जैसे इसको आप देखिए three tan theta is equal to four है। आपसे पूछा है थ्री साइन थीटा, ध्यान से देखिएगा, plus two cos theta divide by three sine theta minus two cos theta. इसका मान हम लोग को बताना था। इसका मतलब हमें साइन और कॉस का रेशियो लेना है, और साइन और कॉस का रेशियो यहीं से डेवलप होगा। मतलब आप लिख सकते हैं कि tan theta is equal to कितना, चार बटे तीन, और टेन थीटा को क्या लिख सकते हैं, साइन थीटा बटे कॉस थीटा। हम सब लोग इसके बारे में जानते ही हैं। अब यहाँ पर चार बटे तीन ले लो और रेशियो ही करना है तो साइन थीटा की जगह चार और कॉस थीटा की जगह पर तीन का उपयोग कर सकते हैं।
और ऐसा भी नहीं, मतलब इसके अलावा भी तरीके हैं। तरीके ये हैं कि आप ऐसे समकोण त्रिभुज बना लो, और हम सबको पता है कि टेन थीटा जो होता है परपेंडिकुलर अपान बेस होता है। अगर आप इसको थीटा कह दें, यह परपेंडिकुलर होगा, यह बेस होगा, हाइपोटेन्यूज पाँच होगी। अब आप साइन का मान निकाल लो, क्योंकि परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेन्यूज होता है, लंब बटे कर्ण होता है, कॉस का मान बेस अपान हाइपोटेन्यूज होता है। जो बेसिक आइडेंटिटी है त्रिकोणमिति की, उसको दिमाग में रखिए, उसके आधार पर भी वैल्यू निकाल करके यहाँ सब्सटीट्यूट करते तो आंसर आता। क्योंकि हाइपोटेन्यूज दोनों के नीचे होगा, इसलिए उसका हाइपोटेन्यूज का रोल खत्म हो जाएगा। डायरेक्टली आप साइन का उपयोग और कॉस का उपयोग यहीं से रख करके आंसर निकाल सकते हैं। रखिए तीन गुणे साइन थीटा की जगह चार रख दीजिए, प्लस दो गुणे कॉस थीटा की जगह पर तीन रख दीजिए। नीचे जाइए, तीन गुणे साइन थीटा की जगह चार रखिए, minus two into cos theta की जगह तीन रख देते हैं, करेक्ट है। तो चार तिया बारह, तीन दूना छः, बारह छः कितना होता है अठारह। और इधर देखिए चार तिया बारह में से छः निकलेगा तो छः होगा, छः त्रिक अठारह होगा, कहीं किसी ऑप्शन में अवेलेबल है नहीं। तो ये ऑप्शन इस प्रश्न के लिए राइट सोल्यूशन आप लोग लगा सकते हैं। आप चाहे जिस लेवल पर, जिस स्तर पर करें। त्रिकोणमिति का बेसिक जितना भी है, मैंने वीडियो दिया है इससे पहले, आप उस बेसिक वीडियो को ज़रूर देख लो, जहां पर आपको त्रिकोणमिति का जो जो फैक्ट हो सकता है, जो जो बेसिक आइडेंटिटीज़ हैं, बेसिक रूल्स हैं, उन बेसिक रूल्स को आप ज़रूर पढ़ लीजिए, ठीक है। कन्फ्यूजन्स रहती हैं, कितना भी आप पढ़े रहते हैं, प्रीवियस पढ़ा है आपने, एकेडमिक में पढ़ा है, ग्रेजुएशन में पढ़ा है, लेकिन जब हम इस चीज़ को सच में फेस करना होता है कंपटीशन के लिए तो हमें प्रॉब्लम है। कंपटीशन के अकॉर्डिंग आप उस वीडियो को देख लीजिए, आपको सब क्लियर होता नजर आएगा। पहला प्रश्न डन होता है। इस तरह का इंडिसेस का प्रश्न देखिए, आपको जैसे इंडिसेस का प्रश्न तो समझ में आता है, ऐसी बात नहीं कि नहीं कर पाएंगे, लेकिन कुछ इस लेवल का आ जाए थोड़ा सा डाउट होता है। लेकिन इसके पहले आप एक चीज़ जान लो, अगर हमने कहीं पर लिखा एनथ रूट ऑफ एक्स, ध्यान दीजिए एक्स की पावर एक बटे एन होगा, कितना, एक्स की पावर एक बटे एन। और उसी आधार पर देखिए, जैसे हमसे कहा कि एक्स, वाई और जेड धनात्मक वास्तविक मतलब रियल नंबर है, रियल नंबर है, तो आपसे इसकी वैल्यू पूछा है। इसकी वैल्यू जो पूछा है इसी को ध्यान से देखिएगा कैसे इसको डेवलप करेंगे। थोड़ा यहाँ बड़ा लिख देते हैं हम लोग। फिफ्थ रूट, फिफ्थ रूट आप जो टर्म्स लिखे हैं देखिए, इकतीस सौ पच्चीस है, एक्स की पावर दस है, वाई की पावर पाँच है और जेड की पावर दस है। इस टाइप से इसको डेवलप किया गया है, बनाया गया है। अब आप थोड़ा समझो कि इसको कैसे हम और सोच सकते हैं, कैसे हम बना सकते हैं। कुछ बातें एकदम से क्लियर होनी चाहिए। जैसे अगर हमने लिखा कहीं ए की पावर एम, इसकी पावर अगर एन लिखा है, ए की पावर एम इंटू क्या होगा, एन होगा। इसको हम ऐसे प्रेजेंट कर सकते हैं। फिलहाल हमने जैसे अभी इसको जो ऊपर वाला टर्म बताया था कि जो यहाँ बेस होगा और यहाँ पर अगर कोई रूट है तो वह रूट की value in fractional power, in fractional form में, मतलब जैसे अगर एन है तो एक बटे एन जाके उस बेस पर लगेगा। तो इसको आप लिख सकते हैं इकतीस सौ पच्चीस की पावर एक बटे पाँच। इधर आप जाइए, एक्स की पावर कितना है, अभी देखो ये मल्टीप्लिकेशन है फिलहाल, चलो मैं ऐसे लिख देते हैं डॉट, एक्स की पावर यहाँ पर कितना हो जाएगा, दस गुणे एक बटे पाँच, ठीक है, दस है ना ऑलरेडी। और इसी तरह से y की पावर कितना होगा, पाँच है और गुणे एक बटा पाँच होगा।
इंटू क्या है, जेड है, जेड की पावर दस है, दस गुणे एक बटा पाँच होगा, करेक्ट है। अब इसको हम प्रॉपर मैंने बनाते हैं, जैसे इकतीस सौ पच्चीस को हम क्या लिख सकते हैं बोलिए, पाँच की पावर इसको हम पाँच लिख सकते हैं, पाँच की पावर चार पर होता है छः सौ पच्चीस और पाँच पर होता है इकतीस सौ पच्चीस, गुणे एक बटा पाँच कर दिया, इससे ख़त्म हो जाएगा, केवल पाँच बचेगा, गुणे आ जाइए, पाँच दूना दस होता है, एक्स की पावर दो हुआ, ठीक है, गुणे आ जाइए, पाँच एक के पाँच होता है, केवल वाई बचा, और पाँच दूना दस होता है, जेड की पावर दो हुआ, ठीक है। इस हिसाब से आपके पास है पाँच x square Y Z square, पाँच x square Y Z square option number A है, राइट सोल्यूशन आप देख सकते हैं, ए ऑप्शन राइट सोल्यूशन है, five x square Y Z square, second question right solution, पहला ऑप्शन इस प्रश्न का सही हल हो गया है। कंफर्म बातें हैं, इस टाइप के प्रश्न आपको फेस करने को मिल सकते हैं। I hope आपको क्लियर समझ में बातें आ गई होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या है, लोहे का एक ठोस टुकड़ा है, ठीक है, लोहे का एक क्या है, ठोस टुकड़ा है, और उसकी लंबाई है, चौड़ाई है, ऊंचाई है। तो अब आपको अगर जैसे नहीं भी चीज़ें अगर कुछ बताया है तो हम मान लेते हैं कि यह क्यूबाइड है, जो टुकड़े की बात किया है इट्स अ क्यूबाइड, जैसे ईंट होती है उसी टाइप का एक टुकड़ा होगा, जैसे ऐसे समझ लीजिए इस टाइप का रहा होगा, क्योंकि लंबाई दिया है, चौड़ाई दिया है, ऊंचाई दिया है ना, तो इस टाइप से देखिए ईंट के फॉर्म में और जो भी ब्रिक्स का कॉन्सेप्ट है उसी आधार पर ये चीज़ें हैं, जिसमें लंबाई है, चौड़ाई है, ऊंचाई है। अगर आप देखेंगे यह लंबाई है जो उनचास है, यह चौड़ाई है जो तैंतीस है, और यह ऊंचाई है जो कि चौबीस है। इस प्रकार से तीनों डायमेंशंस, तीनों मेजरमेंट्स आपको प्रेजेंट किए गए हैं। कह रहा है कि इसके बीमा मतलब डायमेंशंस वाले एक घनाभ, ये सब शब्द लिख भी दिया है, बढ़िया है, घनाभ बोल भी दिया, घनाभ के आकार में है, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, जैसे जिस रूम में हमें खड़ा हूँ ये भी घनाभ की आकृति का है, इसकी लंबाई है, इसकी चौड़ाई और इसकी दीवालों की ऊंचाई है जो फर्श से, फर्श को छत से मिलाती है। इसको ढाल कर मतलब पिघला कर, इसको पिघला कर इस जो धातु से बना हुआ है हम एक गोला बनाते हैं, ठोस गोला बनाते हैं, गोला मतलब स्फीयर बनाते हैं ऐसे। ये देखिए गोला बनाया और कह रहा है गोले की त्रिज्या बताओ क्या होगी। ऐसे प्रश्न आपके यहाँ जरूर पूछे जाते हैं। इसमें दो प्रकार का प्रश्न, एक तो जैसे टू डी पर अगर पूछेगा तो कहेगा कोई तार था जिसको अभी तक वृत्त के फॉर्म में मोड़ा था, उसे हम नए सिरे से मोड़ करके त्रिभुज बनाते हैं। और दूसरी तरफ जब थ्री डी फिगर पर आता है तो पिघलाकर नई धातु बनाते हैं, नया वस्तु बनाते हैं। कोई भी धातु को अगर कोई मतलब फिगर है या वस्तु है जो धातु से बनी है, अगर हम उसको पिघलाकर नए रूप में नए शेप में ले जाएंगे तो धातु की जो मात्रा होगी उसमें ऑब्जेक्ट में वो हमेशा सेम रहेगी, मेंटेन रहेगी, आयतन में कोई फर्क नहीं आएगा, परिवर्तन नहीं होगा। मतलब इन दोनों के आयतन बी वन और बी टू आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे, दोनों के आयतन बराबर होंगे। और बराबर कैसे होगा, देखिए इसका आयतन क्या होता है, L into B into H, और इसका आयतन क्या होता है, चार बटे तीन पाई आर क्यूब। ये देखिए यही सिस्टम होता है। अब सारी चीज़ें जो अपने पास अवेलेबल है पुट कर दीजिए, अपने आप गोले की त्रिज्या आएगी। इसकी लंबाई देखो कितना है, उनचास है, चौड़ाई है तैंतीस और ऊंचाई है चौबीस, ऐसे लिख दिया। बराबर चार बटे तीन कर दिया। पाई का मतलब बाईस बटे सात होता है, आर क्यूब आर क्यूब ही रहने दिया, ऐसे सिंपली हमने प्रेजेंट कर दिया। मुझे आर का ही मान निकालना है, कैसे कर पाएंगे ध्यान से मेरी बातों को समझिए, सुनिए, करिए कैसे। देखिए सबसे पहले ग्यारह दूना बाईस होता है, हाँ, और ग्यारह तिया तैंतीस होता है। ये चार दूना आठ होता है, आठ ऐसे ख़त्म कर देगा, आठ त्रिक चौबीस हो गया। यहाँ पर सात गुणे सात है, गुणे तीन गुणे तीन है, एक तीन एक सात और आया, इधर ही जाएगा ना, क्रॉस मल्टीप्लाइड होगा। तो बेसिकली आपका जो आर क्यूब होगा वो क्या हो जाएगा पता है, उनचास गुणे तीन गुणे तीन गुणे एक तीन जाएगा, एक सात जाएगा। तो उनचास को भी तो सात गुणे सात लिख सकते हैं, गुणे तीन है, गुणे तीन है, गुणे तीन है, गुणे सात है। तो एक प्रकार से आर क्यूब का मान है, और आर क्यूब का मान अगर इतना है जो भी लिखा है तो आर का मान सिंपली इसका घनमूल हो जाएगा। क्या हो जाएगा, घनमूल हो जाएगा। और घनमूल मतलब यहाँ पर तीन तीन का जोड़ा बनेगा, एक तीन का एक और सात का, तो तीन गुणे सात कर दें तो इक्कीस आएगा। इक्कीस राइट सोल्यूशन होगा, इक्कीस सेंटीमीटर ऑप्शन नंबर आप सी उतारिए इस प्रश्न के लिए। ठीक है, तो आप तीसरे प्रश्न का जो कि कॉमन पेपर का है, एक ठीक ठाक प्रश्न है, इक्कीस सेंटीमीटर आप लोग लिख सकते हैं, कंफर्म कर सकते हैं और सही उत्तर आपके सामने है। निम्नलिखित में कौन किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती, प्रोबेबिलिटी नहीं हो सकती है। तो प्रोबेबिलिटी के बारे में मैंने अभी मैराथन तो लिया ही था, इतना तो स्पष्ट हो ही गया होगा कि प्रोबेबिलिटी क्या होती है। मैंने इसमें देखो केवल एक ही तरीका है, किसी घटना की प्रायिकता होना आंकड़े रेंज पर निर्भर करता है, क्योंकि कोई भी घटना होगी अगर उसकी हम प्रायिकता की बात करेंगे तो प्रायिकता हमेशा जो भी आती है किसी भी घटना की, पहले तो होती क्या है, वह N of A divide by N of S होता है। मतलब जो आपने कोई कार्य किया उस कार्य से जितने भी टोटल आउटकम्स आए उनकी संख्या नीचे रहती है, और आप जिसकी घटना, जिस घटना की प्रायिकता सोच रहे हैं उसमें कितने आउटकम्स हैं वह ऊपर रहता है, दोनों का रेशियो ही प्रोबेबिलिटी होता है। और तय कर लीजिए, कंफर्म कर लीजिए, प्रोबेबिलिटी कभी भी, प्रोबेबिलिटी कभी भी ग्रेटर आर इक्वल टू जीरो होगी, लेस आर इक्वल टू वन होगी। ये जो रेशियो बनेगा जो मैंने अभी आपको बताया बनाकर, ठीक है, या तो मतलब यह आ, कह सकते हैं कि जीरो से छोटा नहीं हो सकता, मतलब कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, एक से बड़ा नहीं हो सकता, कभी भी एक से बड़ा नहीं हो सकता है। रहेगा तो जीरो और एक के बीच में ही रहेगी प्रायिकता। किसी भी घटना की प्रायिकता जीरो और एक के बीच में होती है, उससे ना तो बड़ी होगी, ना तो एक से बड़ी होगी, ना तो जीरो से छोटी होगी। ये प्रायिकता हो सकती है क्योंकि जीरो पॉइंट सेवन है, बट ये नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यह आपकी नेगेटिव है। यह भी नहीं होगा, क्यों? क्योंकि यह क्या है, एक से बड़ी है। इस, इस समय हम कह सकते हैं कि यहाँ पर उपर्युक्त में से कोई नहीं, अर्थात सॉरी उपर्युक्त में एक से अधिक, मतलब बी और सी दोनों किसी घटना की प्रायिकता नहीं हो सकती हैं। तो ऑप्शन अगर आपको लगाना था तो ना तो इसको ना तो इसको, अर्थात आप डी लगाइए, क्योंकि डी बता रहा है कि हमारे पास एक से ज़्यादा विकल्प हैं जो दोनों प्रायिकता नहीं हो सकती। अगर हमसे कहता कि इनमें से कौन सी प्रायिकता हो सकती है तो हम इसको लगाते।
ये दोनों नहीं होते हैं प्रायिकता, ठीक है। तो नहीं हो सकती के लिए हम लोग दोनों ऑप्शंस की तरफ हैं, अर्थात डी की तरफ जाएंगे, और यही बीपीएससी का सही नेचर है। चलिए पांचवा नंबर देखिएगा, बड़ा अच्छा प्रश्न आया था, बहुत कंफ्यूजन क्रिएट किया था उस समय कोऑर्डिनेट का। कोऑर्डिनेट मैंने बहुत अच्छे से आपको क्लियर किया है, मैं अपने लेवल पर जितना मैं समझ पाता हूँ। वाई अक्ष पर सबसे पहले दिमाग में रखो कि कोई बिंदु अगर वाई अक्ष पर है तो क्या है, कि वाई अक्ष यही होता है। वाई अक्ष पर है मतलब चाहे पॉजिटिव है चाहे नेगेटिव है, चाहे मतलब टॉप पर है चाहे बॉटम में है, अगर कोई भी बिंदु वाई अक्ष पर होगा तो एक्स का मान वहाँ जीरो होगा, वाई अपने आप में कोई एक डेटा होगा, ठीक है। हमेशा अगर एक्स अक्ष पर कोई बिंदु है तो वाई का मान वहाँ नेगेटिव होगा और एक्स की वैल्यू अपनी एक सर्टेन होगी, कोई नेगेटिव पॉजिटिव कुछ भी। वाई अक्ष पर उन बिंदुओं को खोजिए, मतलब एक नहीं दो या एक से ज़्यादा बिंदुओं लिखा ही है को खोजिए जो दो बिंदु हैं। एक बिंदु क्या है देखिए आपका, वाई अक्ष पर कोई बिंदु है, सपोज करो हमने लिखा है जीरो कामा वाई, उस बिंदु को खोजिए या उन बिंदुओं को खोजिए जो दो बिंदु हैं। एक का नाम है आपका माइनस पाँच कामा दो, दूसरे का नाम क्या है नाइन कामा माइनस टू, दोनों से बराबर दूरी पर है, ठीक है। अगर मान लो यहाँ पर वह बिंदु था वाई अक्ष पे, सपोज करो पी, तो दोनों पर दोनों से बराबर दूरी होने का मतलब क्या है कि दोनों से डिस्टेंसेस इसकी इक्वल हो। मैं चाहता तो इसको ऑप्शन से भी कर सकता था, ऐसी बात नहीं है, लेकिन हम लोग यहाँ पर डिस्टेंस फार्मूले का उपयोग कर लें तो और भी चीज़ें कंफर्म हो जाए। कैसे होंगी देखिए ध्यान से। इसका अर्थ है कि ए पी बराबर क्या होगा, बी पी, अर्थात यह लेंथ इस लेंथ के बराबर हो। डिस्टेंस फार्मूला हम सब ने पढ़ा ही होगा। कैसे, अगर एक बिंदु देखो ए है, इसका निर्देशांक एक्स वन वाई वन है, और एक बी है और इसका निर्देशांक एक्स टू वाई टू है, तो ए बी क्या होगा पता है, under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। ऐसे कर दीजिए, आपको ए बी निकल जाएगा, डिस्टेंस पता चल जाएगी, रूट के अंदर ही होगा। तो उस हिसाब से अगर हम इसका भी डिस्टेंस, अच्छा एक चीज़ ध्यान देना, हमने लिखा है x two minus x one है, आप x one minus x two कर लो। कभी किसी का डिफरेंस जो होगा, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, डिफरेंस पहली चीज़ तो नंबर में वैल्यू में एक ही होता है, बट उसका नेचर अगर पॉजिटिव हो नेगेटिव हो, वर्ग हमेशा धनात्मक होता है, इसलिए अपने हिसाब से आप करो। कोई ऐसा नहीं है कि अगर हम इसको एक्स वन, हम डिफरेंस करें सिंपली जीरो से पाँच का डिफरेंस, देखो हम अगर इसकी बात करते हैं तो जीरो से पाँच का डिफरेंस कर दें या माइनस पाँच से इसका कर दें, बात एक ही है, मतलब पाँच का वर्ग होगा। जीरो से पाँच, जीरो माइनस पाँच या जीरो प्लस पाँच, जो भी करिए, माइनस पाँच या प्लस पाँच दोनों का वर्ग इक्वल ही होगा। इधर से लाएं तो ऐसे y माइनस टू का होल स्क्वायर होगा बराबर जीरो से नौ का स्क्वायर, रूट के अंदर ही चलिए, तो जीरो से नौ मतलब माइनस नौ का स्क्वायर अर्थात पॉजिटिव नौ नेगेटिव नौ, वाई प्लस टू का स्क्वायर, वाई प्लस टू का स्क्वायर। अब दोनों पक्षों से अगर वर्ग हटाते हैं तो यह आपका पच्चीस होगा प्लस वाई माइनस टू का होल स्क्वायर होगा, ठीक है, बराबर यहाँ पर कितना हो जाएगी इक्यासी होगा, वाई प्लस टू का होल स्क्वायर होगा, करेक्ट है ना।
और आप सबको पता ही होगा कि जैसे अगर हम इसको उधर ले जाते हैं तो एक पैटर्न होता है, हालांकि ऐसे भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। एक पैटर्न आपने सुना होगा कि ए प्लस बी का whole square minus A minus B का whole square is equal to क्या होता है, हाँ is equal to क्या होता है, फोर ए बी होता है, फोर ए बी होता है। डायरेक्टली आप लिख सकते थे चार दूना आठ वाई लिख सकते थे, आठ से हम उसको घटा के वैल्यू निकाल सकते थे। अब फिलहाल यहाँ पर देखिए तो क्या आंसर आ रहा है, पहले सोचिए। अगर हम इसको उधर कर दें या उसको उधर कर दें, या पहले तो इसको ओपन कर लीजिए या पहले उधर ही कर दीजिए इसको। आप यहाँ पर इसका वर्ग तब तक कर ही रहिए, वाई स्क्वायर प्लस चार minus two y, two two जा फोर वाई बराबर बराबर यहाँ पर देखो इक्यासी है, सॉरी इक्यासी है। इसको आप, आप जो है इसको इसका सोल्यूशन करिए, वाई स्क्वायर प्लस चार प्लस टू टू जा फोर वाई, ठीक है, और इधर कर दो इक्यासी, इधर कर दो इक्यासी, इधर कर दो पच्चीस, ऐसे कर दीजिए। अब जो कटे पिटे उसको सॉल्व कर लीजिए काट पीट करके। कैसे देखिए, वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर से चला गया, चार चार से चला गया, इसको उधर कर दे तो आठ वाई हो जाएगा, आठ वाई हो गया बराबर, उसको उधर भेज दिया, पच्चीस में से इक्यासी, ग्यारह से पाँच छः होता है और सात से दो कितना होता है, पाँच होता है, आठ सते छप्पन हुआ, वाई बराबर आपका सेवन आया, कितना आया सेवन। वाई का मान अगर सेवन है तो आपकी जो वैल्यू होनी चाहिए वो जीरो कामा सेवन होनी चाहिए। कितनी होनी चाहिए, जीरो कामा सेवन होनी चाहिए। अब जीरो कामा सेवन यहाँ पर कहीं है अवेलेबल, आप देखो जीरो कामा फाइव नहीं है, माइनस फाइव है, ये भी नहीं है, यहाँ एक जीरो कामा माइनस सेवन है, बट माइनस सेवन रखने से नहीं होगा। अच्छा हाँ, एक चीज़ समझो, यहाँ पर वह वैल्यू जैसे आपने देखा होगा माइनस में आया होगा, तो माइनस में आया तो माइनस सेवन होना चाहिए। इसका हिसाब मतलब ये हो गया कि माइनस सेवन। अच्छा ये देख लीजिए, अगर वाई अक्ष पर कोई बिंदु है तो एक्स को जीरो होना होगा, ये तो पॉसिबल नहीं है, ये भी पॉसिबल नहीं है। अब बच रहा है जीरो कामा माइनस सेवन, आठ सत्ते छप्पन। तो इस हिसाब से आपका यह सी ऑप्शन राइट सोल्यूशन होगा, सी ऑप्शन। अब रख करके भी, डायरेक्ट हम रख करके भी देख सकते थे डिस्टेंसेस को निकाल करके। और एक चीज़ मैं बता दूं, इसको प्लाट करके भी आप निकाल सकते हैं, जैसे हम पूरा प्रेजेंटेशन करके भी निकाल सकते हैं। तो आशा करता हूँ समझ में आया होगा, इसको ध्यान से देख लीजिएगा। ऐसे प्रश्न आपको फेस करने को एग्जाम में आराम से मिल सकते हैं, तो बहुत बढ़िया मन लगाकर ऐसे प्रश्नों की तैयारी आप जरूर करिए, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। ये पांच प्रश्न आए थे किसके, कॉमन पेपर से, जो जीएस वाला सेक्शन था। अब इसके बाद चलते हैं मेन पेपर की तरफ। अब मेन पेपर में देखिए कौन कौन से प्रश्न कैसे किस स्टैंडर्ड के आए थे टू टू पॉइंट जीरो में, तो आपको जान लेना जरूरी ही है। अब चलिए हम लोग देखते हैं एक एक करके समझते हैं। सबसे पहला प्रश्न देखिए क्या था, एक रेखा। कोऑर्डिनेट का बहुत उपयोग है आपके पाठ्यक्रम में, बहुत उपयोग है, और कोऑर्डिनेट को मन लगाकर पढ़ लीजिएगा अच्छे से, आप जहाँ से भी पढ़िए अच्छे से पढ़ लीजिए। मैंने भी कई सारे वीडियोस बनाए, आप वहाँ पर भी देख सकते हैं, लेकिन आप कोऑर्डिनेट को खूब दिल लगाकर पढ़िए।
एक रेखा है three x minus four y plus ten बराबर जीरो, ये दिया है, द्वारा यक्स और वाई अक्षों पर काटे गए अंतःखंड, मतलब जो आपके आ, जो इंटरसेक्टिंग पॉइंट्स है बेसिकली आप कह सकते हो, क्रमशः क्या होंगे। देखो कोई भी रेखा होगी अगर वह कोऑर्डिनेट सिस्टम में यक्स और वाई अक्ष को काटेगी, यहाँ काटे यहाँ काटे कहीं काटे, कहीं से भी लाइन होकर गुजरे, यहाँ से गुजरे यहाँ से गुजरे, जो यक्स अक्ष पे और वाई अक्ष दोनों पर काटे, तो जब भी काटेगी तो वहाँ पर एक कोऑर्डिनेट जरूर बनेगा, आपको पता ही है, तय है। और कोई अक्ष पर अगर कोई बिंदु बनता है तो अक्ष तो रहता है लेकिन उसका अगेंस्ट अक्ष जीरो हो जाता है। अगर कोई रेखा किसी ले, किसी कोई रेखा अगर यक्स अक्ष से गुजरेगी तो यक्स का मान तो रहेगा बट वाई वहाँ तय है कि जीरो होगा। मतलब अगर कोई रेखा यक्स अक्ष से होकर गुजरेगी तो वहाँ पर वाई का मान क्या रहेगा बताइए, जीरो। और वाई अक्ष से होकर गुजरेगा तो वहाँ पर यक्स का मान क्या होगा, जीरो होगा। इसका मतलब पहले अगर मुझे यक्स अक्ष का बताना है तो मैं वाई को जीरो पुट कर दूं, तो वाई जीरो ही पुट करते ही, जीरो पुट करते ही या थ्री एक्स माइनस जीरो बराबर माइनस दस होगा, ये दस उधर चला जाएगा, एक्स बराबर माइनस टेन बाई थ्री होगा। अगर मुझसे पूछेंगे आप कि एक्स अक्ष के किस बिंदु पर इंटरसेक्ट करेगी, विभाजित करेगी, तो एक्स अक्ष के बिंदु जो रहेगा वो minus ten comma by three comma zero होगा। ये पहला हो गया, मतलब एक तरह से x minus ten comma minus ten by three हुआ। उसी प्रकार से अगर हम वाई जीरो कर दें, एक्स जीरो कर दें, तो वाई अक्ष वाला कंफर्म होगा। जब एक्स जीरो करिए तो जीरो माइनस फोर वाई बराबर माइनस टेन होगा, माइनस माइनस से खत्म हुआ, दो दूना चार, दो पंचे दस हुआ, वाई बराबर पाँच बटे दो हुआ, वाई पाँच बटे दो हुआ और वाई पाँच बटे दो है, इसका मतलब वाई अक्ष के पाँच बटे दो बिंदु पर, अर्थात वहाँ पर जो निर्देशांक बनेगा zero five by two, zero five by two, तो माइनस टेन बाई थ्री और five by two, option number B है। ये आपके इस प्रश्न का राइट सोल्यूशन है, आप लोग देख लीजिए, ठीक है। इस हिसाब से इसका सोल्यूशन होता है पहला, जब आपसे जैसे कहा है उस हिसाब से वैल्यू हम सब्सटीट्यूट करते चले गए, हमने एक बार एक्स जीरो कर दिया, एक बार हमने वाई जीरो कर दिया, उस हिसाब से आंसर भी आपका डिक्लेयर्ड होते होते गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। एक गाड़ी किसी दूरी को एक नियत चाल से तय करती है, आपको यात्रा करते हैं तो निश्चित तौर पर एक अपनी एक रेगुलर स्पीड बन जाती है। जैसे हम किसी एक जर्नी को कंप्लीट करते हैं तो अक्सर आपने देखा होगा कि हमें जितने बजे पहुंचना होता उसके उसी हिसाब से हमारी प्रतिदिन की प्लानिंग घर से निकलने की हो जाती है। यदि हमने चाल को छः किलोमीटर प्रति घंटे ज़्यादा किया, मतलब चाल को बढ़ाया, तो निश्चित तौर पर आपको ये जानकारी होगी कि चाल बढ़ने से समय घट जाता है। तो यहाँ पर बोला है कि यात्रा में चार घंटे कम समय लगता है, ठीक है। लेकिन अगर उसने चाल को छः किलोमीटर प्रति घंटे कम किया, जैसे कम किया तो यात्रा में छः घंटे अधिक लगता है, छः घंटे ज़्यादा लगता है। दूरी हमसे पूछा है कि दूरी क्या होगी। थोड़ा सा प्रश्न है ऐसा कि मतलब कन्फ्यूजन होगा, मैं आपको ऐसे बताता हूँ, ध्यान से देखिए। अगर हमारी स्पीड यक्स है, ये हमने स्पीड रखा है, अभी एस रखने से बड़ा अजीब होता है, स्पीड यक्स है, और अगर हम किसी यात्रा को तय करते हैं तो टाइम हमारा मान लो टी है, चलो टी ही रखते हैं। अब मैंने अगर चाल को क्या कर दिया, चाल को घटाया, यक्स माइनस मैंने सपोज करो यस वन घटाया, ठीक है, तो समय हमारा क्या हो गया, चाल हमारी जैसे घटेगी समय हमारा बढ़ जाएगा। तो समय देखिए हमारे पास इसका मतलब क्या था कि पहले चाल एक्स थी, समय लगता था टी, ठीक है। दूसरी तरफ हमने चाल को जैसे ही कम किया समय हमारा बढ़ गया, बढ़कर कितना हो गया, मान लीजिए टी था पहले से, टी प्लस टी वन हो गया, करेक्ट है। दूसरी तरफ आइए, अब हमने जैसे देखा कि हमारी चाल एक्स थी, समय लगता था टी, और हमने चाल को बढ़ाया आपकी बार एक्स प्लस एस टू किया, और जैसे ही बढ़ाया हमने देखा कि यहाँ पर जो समय था, समय था वो घट गया, ठीक है, टी माइनस टी वन हो गया। अब आपको एक बात बता दूं कि जो दूरी होती है, डिस्टेंस, जो डिस्टेंस होती है जिसे दूरी कहते हैं, वह स्पीड इंटू टाइम होती है। स्पीड इंटू टाइम मतलब चाल गुणे समय होता है। चाल गुणे क्या होता है, समय होता है, इसमें कोई डाउट नहीं है। अब इसी हिसाब से देखिए अगर हम लोग यहाँ पर इसको लेकर चलते हैं, किसको, एक्स इंटू टी, मतलब यहाँ पर चाल गुणे समय का जो मल्टीप्लिकेशन होगा वही आपका क्या होगा, वही डिस्टेंस होगी। सेम वहाँ पर भी तो है, ये भी तो नई चाल है ना और नया समय है, दूरी तो वही होगी। इसी प्रकार से इसको भी अगर सोचें तो यह जितना डिस्टेंस प्रोडक्ट आएगा उतना ही प्रोडक्ट ये भी आएगा। मतलब हम लोग अब एक चीज़ हमको ध्यान दीजिएगा, ये दोनों चीज़ें तो बराबर ही हैं, हमें इन दोनों को कंपेयर करना है। इनको कंपेयर करने से एक पैटर्न हम आपको डिफाइन कर देते हैं, उसी पैटर्न का उपयोग करने से ही प्रश्न आपका हल हो जाता है। हम उतना बड़ा ना जा करके उसका एक फॉर्मेट आपको बता, जैसे अपना जो प्रश्न था उसके हिसाब से चलिए। अगर आपकी जो एक चाल थी, चाल को मान लीजिए हमने यक्स लिया था, करेक्ट है, आपको एकदम क्लियर हो जाएगा, अभी एक फार्मूला भी बन जाएगा। चाल को हमने क्या किया, सपोज करिए छः घंटे हमने अधिक कर दिया, छः किलोमीटर प्रति घंटे हमने अधिक कर दिया। जैसे ही कर दिया यह हमारी नई चाल हो गई, और नया समय हमारा जो हुआ, जो पुराना समय था उसकी तुलना में कैसे हो गया देखिएगा, यहाँ पर कंफर्म है कि चार घंटे कम लगने लगा, जितना समय था उससे हमारा चार घंटे क्या हुआ, कम लगा, तो टी माइनस फोर हो गया, करेक्ट है। इधर चले आइए, चाल को मैंने छः किलोमीटर प्रति घंटे क्या कर दिया, घटा दिया। दूसरी तरफ देखिए हमने कम कर दिया, छः किलोमीटर प्रति घंटे हमने कम कर दिया, तो यात्रा में क्या हो गया कि हमें छः घंटे हमें ज़्यादा लगा, ठीक है, छः घंटे ज़्यादा लगा। थोड़ा यहाँ पर ही बस केवल समझने की बात थी, यहाँ पर चार घंटे कम की थी, देख लेना आप लोग प्रश्न में चार घंटे कम का था और छः घंटे ज़्यादा, वो भी अगर छः छः होता तो भी ठीक ठाक ही सिचुएशन बन जाती। अब ऐसी केस में जो इनका प्रोडक्ट होगा इसके प्रोडक्ट के बराबर होगा। भाई ये चाल है समय है, दूरी बराबर चाल गुणे समय, सेम वही स्थिति आएगी। तो आप इसको थोड़ा सा फॉलो करिए तो कितना होगा, एक्स प्लस सिक्स है, हाँ एक्स प्लस सिक्स है, टी माइनस फोर है, बराबर एक्स माइनस सिक्स है और टी प्लस फोर है, टी प्लस फोर है। अब इसको इवेल्युएट कर डालिए, खुद ही कंफर्म बहुत सब कुछ हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ कितना, अगर लिखूंगा तो एक्स टी होगा माइनस फोर एक्स होगा प्लस सिक्स टी होगा, सिक्स टी होगा माइनस ट्वेंटी फोर होगा, बराबर यहाँ भी एक्स टी होगा और एक्स टी होगा प्लस फोर एक्स होगा माइनस सिक्स टी होगा और माइनस ट्वेंटी फोर होगा। तो पहला काम ये हो गया कि आपका एक्स टी एक्स टी से गायब हो गया, ट्वेंटी फोर माइनस में है, ट्वेंटी फोर से गायब हो गया। और यहाँ पर आप देखो तो बाकी चीज़ें जैसे एक जैसी है, आप अगर नोटिस करेंगे तो ये उधर चला जाएगा तो या इसको इसको उधर कर दो तो एट एक्स हो गया, और इसको इधर कर दें तो छः छः कितना हो जाएगा, बारह टी हो जाएगा। मतलब एक्स अपान टी का जो रेशियो बनेगा वो आपका कितना हो जाएगा बताइए, बारह बटे आठ हो जाएगा। चार दूना आठ होता है, चार तिया बारह, मतलब एक्स अपान टी जो चाल है और समय का जो रेशियो बनकर आ रहा है वो तीन बटे दो बनकर आ रहा है। चाल और समय का जो रेशियो बनकर आ रहा है वो तीन बटे दो बनकर आ रहा है। हम लोग इस पैटर्न का ही उपयोग यहाँ पर अक्सर कर लिया करते हैं, इसका उपयोग हम लोग अप्लाई कर लेते हैं। बट अगर हम इसको एक डेरिवेशन के आधार पर एक फार्मूला बना लें तो फार्मूले में मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर एक पैटर्न आपको फॉलो करना होगा, उस पैटर्न को ही इस कंडीशन में हमेशा लगाना है। क्या लगाना है कि आपकी चाल मान लो यस थी या यक्स थी, यक्स लेकर चलिए तो कंफर्म हो जाएगा। ये यक्स थी और हमने उसको कितना बढ़ा दिया, चाल को छः बढ़ा दिया, छः बढ़ा दिया। और नीचे भी देखिए जो हमने वहाँ पर बढ़ाया तो इससे हमें चार घंटे कम लगा है, तो यहाँ से हम एक समय डेवलप करेंगे चाल को लेकर के, मतलब हम समय दोनों का निर्धारित करेंगे। डिवाइड बाई छः कर दें, इंटू आप कितना कर दो जो चार घंटे आपका कम लगा है। इधर चले चलें, आपकी चाल अगर छः घंटे छः किलोमीटर प्रति घंटे कम हुई है, चाल आपकी छः किलोमीटर प्रति घंटे अगर कम हुई है तो एक्स माइनस सिक्स है, डिवाइड बाई सिक्स कर दें, इंटू कितना कर दें, सिक्स कर दें। यहाँ से दोनों के समय कंपेयर हो गए, यह इससे खत्म हो गया, दो दूना चार, दो तिया छः होता है, तीन का उधर गुणा, दो का इधर, टू एक्स प्लस बारह बराबर थ्री एक्स माइनस अट्ठारह, अगर इसको इधर कर दें तो यह बराबर तीस हो गया। तो चाल आपकी तीस हो गई, यह चाल है। और आप अगर इनमें से कहीं पर भी वैल्यू एक्स का मान उठा के रख दें तो आपको समय पता चल जाएगा। तो समय कितना होगा, तीस प्लस छः बटा छः गुणे चार, या यहाँ रखते ज़्यादा अच्छा रहता मेरे ख्याल से, क्योंकि इसमें हमें इधर उधर डिफरेंट वैल्यू नहीं मिलती, दोनों समय ही है। तीस माइनस छः बटे छः गुणे छः, तो छः छः का कोई नहीं है, चौबीस बचता, तो आपका जो समय हो जाता चौबीस हो जाता, चौबीस घंटे हो जाता। अब आपको सबको पता है कि डिस्टेंस क्या होता है, distance is equal to speed into time होता है। स्पीड अपनी कितनी आई है थर्टी, और टाइम कितना आया है चौबीस तिया बहत्तर, सात सौ बीस किलोमीटर की यात्रा थी, जो कि ऑप्शन नंबर आपको बी में दिया गया है। सातवें प्रश्न का इस टाइप से आंसर है। इसी पैटर्न को हमेशा ऐसे क्वेश्चंस के लिए अप्लाई करिएगा तो आपको सही आंसर प्राप्त हो जाएगा। एक क्वेश्चन देखिए किस्त का है, और किस्त के प्रश्न आप देखे हैं, मैंने इसका एक सेशन भी लिया है, और किस्त आपका कंफर्म रहे, क्लियर रहे, जिससे कि किस्त को लेकर के कभी डाउट आपकी ना बन पाए, हमेशा आप लोग को फाइनली ये चीज़ें आती रहें। अब आप लोग देखो एक नंबर है, श्याम ने अपने घर की मरम्मत के लिए एक लाख अस्सी हज़ार रुपये उधार लिया। किसी से उधार लिया, बैंक से या किसी साहूकार से। यह राशि तीन समान वार्षिक किस्तों में ब्याज के साथ वापस की जानी है, मतलब तीन बराबर बराबर किस्तों में, इक्वल किस्तों में आ, समान वार्षिक किस्त लिखा है, देखिएगा ध्यान से, ब्याज के साथ वापस की जानी है। यदि ब्याज की दर 10% वार्षिक हो, हर साल 10% की ब्याज दर हो, तो प्रथम, द्वितीय और तृतीय वर्ष के अंत में देय धनराशियां क्या है, कितने पैसे का भुगतान होगा प्रथम, द्वितीय और तृतीय के आधार पर, इसको हम लोगों को लेकर चलना है। अब आपको इसको थोड़ा समझना है। जैसे कुल देखिए उसने कितने पैसे लिए बताइए, एक लाख अस्सी हज़ार। दरअसल जो किस्त का कॉन्सेप्ट है बड़ा ही कंफ्यूजिंग होता है अगर हम सही से नहीं जाने हैं तो। किस्त में हमको लगता है कि हम बराबर, जैसे हम अगर किसी पैसे का भुगतान तीन साल में देने का वादा करते हैं, कमिटमेंट करते हैं, तो पहले साल हमने कुछ पैसे का भुगतान किया, तो पहले साल से दूसरे साल के दौरान हमारा पैसा बैंक के पास फ्रीज था ना, तो बैंक ने उस पैसे का उपयोग अपने लेवल पर ब्याज के तौर पर किसी को लोन देकर किया होगा, और बैंक इस पर न्याय देती है, मतलब बैंक अगर देखा जाए तो इस पर हमारे लिए चीटिंग नहीं करती है। वो कहती है कि हमने आपका पैसा एक साल तक रखा है तो हम एक साल के ब्याज को भी काउंट करेंगे और आपके ही ईएमआई में उसको इंक्लूड करते मानेंगे। भले ही आपको लग रहा है कि हम बराबर पैसे दे रहे हैं, लेकिन बराबर नहीं। अगर आपने किसी पैसे को कुछ समय पहले दिया था, जैसे हम अगर तीन बार में जमा करेंगे तो पहला पैसा हमारा दो साल के लिए रहा, दूसरा पैसा एक साल के लिए रहा, तो वो जो समय का ड्यूरेशन है वो ब्याज जो देता है वो भी बैंक काउंट करती है, वो भी पैसा आपका ब्याज के रूप में माना जा रहा है। एक लाख अस्सी हज़ार को अगर हम तीन पार्ट में डिस्ट्रीब्यूट कर दें तो तीन से भाग कर दीजिए तो साठ हज़ार ऐसे बनना चाहिए। जैसे हम अगर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो साठ हज़ार होना चाहिए प्रति किस्त, अगर एक प्रकार से जो उसका मूलधन है। लेकिन आपको पता है कि दस परसेंट की ब्याज दर है और दस परसेंट का ब्याज दर देखिए कैसे काउंट होगा, उसको थोड़ा सा आप डिसाइड करिए और कंफर्म करिए। जैसे अगर हम दस परसेंट की बात करें, क्योंकि यह प्रत्येक किस्त का मूलधन है, प्रत्येक किस्त का क्या है, मूलधन है, प्रत्येक किस्त का मूलधन है। अब आप समझो, हमें रिटर्न जितना करना है उसके आधार पर चलिए। साठ हज़ार का अगर हम दस परसेंट सोचें, साठ हज़ार का अगर हम दस परसेंट सोचें तो कितना हो जाएगा, थोड़ा सा इसको कंफर्म करिए। किसी का भी दस परसेंट अगर करना है तो आप ऐसे समझ लीजिए दस परसेंट मतलब एक बटा दस होता है, तो एक प्रकार से छः हज़ार हो गया। और छः हज़ार को सोचो कि पहला जो हमारा किस्त जमा होगा वो कितने साल तक रहेगा। जैसे पहली किस्त आपने जमा किया, आज जमा किया, एक से दूसरा साल, दूसरे से तीसरा साल, मतलब जब तक लोन क्लोज नहीं होगा तब तक वह पैसा बैंक के पास था। इसका मतलब यह जो ब्याज देगा वह गुणे तीन देगा, क्योंकि समान पैसा है तो यहाँ पर अट्ठारह हज़ार का ब्याज हो गया। मतलब इस पैसे को आप कितना मान लो, अठहत्तर, जो प्रथम वर्ष के बाद देय धनराशि हो गई वह अठहत्तर हज़ार हो गई। कितनी हो गई, अठहत्तर हज़ार हो गई। इसी प्रकार से जब अगला पैसा जब काउंट होगा तो यहाँ पर सेकंड जब हमारे पास सोचा जाएगा तो साठ हज़ार तो पहला दिया था आपने, साठ ही हज़ार अब दूसरा भी देंगे, तो एक प्रकार से एक लाख बीस हज़ार आया, एक लाख बीस हज़ार आया। इस पर दस परसेंट सोचिए तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर भी आपका बारह हज़ार हुआ। तो बारह हज़ार को अगर हम लोग काउंट करके चलेंगे साठ हज़ार में तो कितना हो जाएगा बताइए। अभी तो एक साल तक रहेगा, इसको काउंट किया जाएगा। तो यहाँ पर साठ हज़ार प्लस कितना हो जाएगा बताइए, बारह हज़ार। इसका मतलब यहाँ पर ये हो गया बहत्तर हज़ार। तो एक तो पहला अठहत्तर हज़ार हुआ था, दूसरा कितना हो गया था बहत्तर हज़ार। जैसे हम इसको ऐसे समझ कर चलते हैं, कंफर्म करते चलिए, कोई ऐसी डाउट की बात नहीं। पहला साठ हज़ार, जैसे हम अगर सोचो हम ईएमआई के तौर पर ऐसे ही देंगे साठ हज़ार, ठीक है, साठ हज़ार, साठ हज़ार, हम तो ऐसे ही दे रहे हैं, लेकिन प्रत्येक वर्ष के अंत में जो हमारे पास देय धनराशि होगी वो कैसे रहेगी। इस पर अगर हम ब्याज की बात करें, दस परसेंट अगर हम तीन साल का ले लें तो तीस परसेंट होगा ना, तो तीस परसेंट मतलब अठारह हज़ार जुड़ करके यहाँ पर यह हो जाएगा अठहत्तर हज़ार, ठीक है। ऐसे इसकी बात अगर हम करें तो यहाँ भी दस परसेंट की बात है, तो दस परसेंट अगर हम दो बार का सोचें तो कितना हो जाएगा, साठ हज़ार का दस परसेंट बारह हज़ार हो जाएगा, और बारह हज़ार अगर हम साठ हज़ार में जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, बहत्तर हज़ार। ये पैसा जमा हुआ, ये पैसा जमा हुआ, ये पैसा तो आपका अंतिम में फाइनल देय होगा, जहाँ से कोई दिन की बात ही नहीं है, तो इसका मतलब यही अंतिम देय हो जाएगा। तो अठहत्तर हज़ार, बहत्तर हज़ार और एक पैसा आपका, जैसे ये भी आपका देखिए एक दस परसेंट इसको भी काउंट किया जाएगा। जो लास्ट वाला पैसा आपका साठ हज़ार, देखिए जैसे हम ये जो बता रहे थे, इस पर दस परसेंट रहेगा लेकिन एक साल के लिए रहेगा, तो छः हज़ार होगा। छः हज़ार जब इसमें जुड़ेगा तो छाछठ हज़ार हो जाएगा, ठीक है, छाछठ हज़ार हो जाएगा। ये तीन बार की किस्त हो जाएंगी। जो तीन बार के मतलब समय के वर्ष के अंत में जो अंतिम देय राशि होगी वो आपकी कितनी कितनी हो जा रही है बताइए, वो आपकी हो जा रही है अठहत्तर हज़ार, बहत्तर हज़ार और छाछठ हज़ार। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, इस प्रश्न के लिए राइट सोल्यूशन हो जाएगा, करेक्ट है। तो इसको नोट कर लीजिए, कंफर्म आप लोग। अगले प्रश्न पर आ जाइए। अब देखो जैसे ये समझिएगा, जो ट्रिग्नोमेट्री का एक बहुत अच्छा प्रश्न है, और ट्रिग्नोमेट्री में आप ये जान लो कि जो फंडामेंटल तीन एंगल होते हैं, साइन कॉस टेन। साइन जो होता है जीरो पर जीरो और नाइन्टी पर एक होता है। टेन जो होता है जीरो पर जीरो होता है, नाइन्टी पर इन्फिनाइट होता है। बट कॉस की बात करो तो जीरो पर एक होता है और नाइन्टी पर जीरो होता है, मतलब कॉस की वैल्यू डिक्रीजिंग मोड में होती है। जब आपने सुना होगा कि जो एंगुलर मोमेंट होता है वो एंगुलर मोमेंट क्लॉकवाइज नहीं होता है, एंटी क्लॉकवाइज होता है, एंटी क्लॉकवाइज। और अगर हम इसको क्लॉकवाइज करते हैं तो नेगेटिव एंगल प्राप्त होता है। इसलिए कुछ बातें एकदम दिमाग में सेट करिए। पहली चीज़ कि अगर कभी भी साइन माइनस थीटा, मतलब अगर हम इधर जा रहे हैं नेगेटिव की तरफ, चौथे क्वाड्रेंट में आ रहे हैं, तो यह माइनस साइन थीटा होगा। अगर हम लिखे हैं यहाँ पर कॉस माइनस थीटा तो ये हो जाएगा कॉस थीटा, सिंपली इसका साइन पॉजिटिव ही रहेगा। और टेन की बात अगर हम लोग करें, टेन माइनस थीटा तो माइनस टेन थीटा होगा। तो ये चीज़ें अप्लाइड कहाँ कहाँ पर होती है, कॉस पर होती है और सेक पर होती है, क्योंकि कॉस का उल्टा ही क्या होता है, सेक होता है, दोनों पर अप्लाइड होती है। अब जैसे इस प्रश्न में अगर लिखा है कि कॉस माइनस सत्रह सौ दस डिग्री, तो निश्चित तौर पर इसको हम लोग लिखेंगे कॉस सत्रह सौ दस डिग्री, ऐसे डायरेक्ट लिख सकते हैं। कॉस सत्रह सौ दस डिग्री हम लोग डायरेक्टली लिख सकते हैं। अब इसको थोड़ा प्रैक्टिकली समझिए, हम इसको कॉम्प्लीमेंट्री रिलेशंस पर ले जाएंगे। सत्रह सौ दस को भी हम लोग यहाँ पर क्या प्रेजेंट करेंगे, कॉम्प्लीमेंट्री रिलेशंस पे ले जाएंगे, और हम इसको तीन सौ साठ या हम जैसे ऐसे सोचें भाई एक रोटेशन कंप्लीट हुआ, दो रोटेशन कंप्लीट हुआ, तीन रोटेशन, इस प्रकार से अगर 1710 को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं आप तो 360 का 6 से अगर हम गुणा कर दें, शून्य छः चार के छत्तीस, छः त्रिक अठारह, ज़्यादा हो रहा, सात से अगर हम घटा कर भी आ सकते हैं, जैसे हम लिख दें 360 गुणे भाई एक पाई होता है 180, टू पाई मतलब two n pi plus minus theta के फॉर्म में अगर चलते हैं, अगर हम छः करते हैं तो कितना हुआ छः शून्य शून्य, छः चार के छत्तीस और छः त्रिक अट्ठारह, अठारह तीन इक्कीस, ज़्यादा हो जा रहा है, बल्कि इसको आप पाँच पर ले जाओ, कितना पाँच पर, पाँच पर अगर हम लेकर जाते हैं पाँच पर तो तीन सौ साठ गुणे पाँच शून्य शून्य, पाँच छंगे तीस की शून्य हासिल तीन, पाँच दिया पंद्रह तीन अठारह, अगर हम माइनस इसमें से कर देते हैं कितना नब्बे, तो एक प्रकार से हो गया cos n pi n pi minus theta. तो इसका मतलब होता है cos n pi minus theta का, cos n pi minus theta का कॉस थीटा हो जाता है। और कॉस थीटा मतलब एक प्रकार थीटा की वैल्यू 90 है तो आप कॉस 90 लिख सकते हैं। और कॉस 90 के लिए मैंने आपको बताया कि कॉस 90 की वैल्यू कितनी हो जाएगी बताएं, अभी शुरू में हमने उसी से डिस्कस ही किया कि जीरो पर तो एक होता है, 90 पर जीरो होता है, तो राइट सोल्यूशन यहाँ पर जीरो हो जाएगा। ठीक है, पहला ऑप्शन। तो ये प्रश्न आपसे पूछा गया, तो इस टाइप के प्रश्न हमने आइडेंटिटी में कराए हैं, उसको आप लोग ध्यान दीजिएगा। अब ये प्रश्न पूछा जाता है, जैसे देखो ग्यारह है, चौदह है, पंद्रह है, सत्रह है, अठारह, मानक विचलन, इसको कहते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन। स्टैंडर्ड डेविएशन समझिए पहले डेविएशन होता क्या है। जैसे अगर कभी कुछ आंकड़े दिए गए, अंकों के, संख्याओं के, आयु का, भार का, किसी किसी भी प्रकार का कोई आंकड़ा दिया गया है, आंकड़े जब दिए गए हैं तो आंकड़ों का हम मीन निकालते हैं, मीडियन निकालते हैं, मोड निकालते हैं। मतलब कोई भी हम लोग यहाँ पर कोई कैलकुलेशंस करते हैं उसके लिए मीन मीडियन मोड के रूप में। अब जो मीन मीडियन मोड के रूप में डेटा आता है वो दिए गए आंकड़ों से कुछ वेरिएट करता है, डिफरेंस होता है उसमें। अब डिफरेंस होता ही होता है, जो डिफरेंस है रियल आंकड़े में, जैसे मान लो अगर हम कुछ छात्रों के भार या उनकी आयु या उनके अंक कुछ जनरेट किए हैं और मान लो किसी को कुछ दस नंबर मिला, किसी को बारह मिला, किसी को पच्चीस मिला, और हमारा जो एवरेज आया या मान मीन आया वो हमारा तेरह आया, तो तेरह सबसे डिफरेंस कर रहा है, सबसे सबसे मतलब अलग अलग है, सबसे अलग है ना डिफरेंस, मतलब सबके बीच में है एग्जैक्टली किसी का अंक तेरह थोड़ी है। जैसे मान लो किसी क्रिकेटर ने अपनी अलग अलग पारियों में अलग अलग रन बनाए, लेकिन एवरेज स्कोर क्या होता है, किसी भी स्कोर के बराबर नहीं होता है, कुछ दशमलव कुछ में होता है। आपने देखा होगा कटता नहीं, बहुत मुश्किलन कटता है। हाँ, जैसे अगर मान लो किसी खिलाड़ी ने किसी मैच में सौ रन बनाए, किसी में पचास बनाए, तो दो मैच में पचहत्तर का औसत है उनका, ठीक है। अगर तीन मैच में देखा जाए तो पचास का एवरेज है, बट धीरे धीरे जब मैच यहीं पर ज़्यादा बढ़ने लगते हैं तो अक्सर आपने देखा होगा कि एवरेज दशमलव में देखा जाता है, वह किसी भी मैच के स्कोर के बराबर नहीं है। तो जो रियल आंकड़ा है और मीन आंकड़ा, जो एवरेज आंकड़ा है, उन दोनों का जो फ़र्क होता है वही डेविएशन कहलाता है। और उसी डेविएशन से हम स्टैंडर्ड डेविएशन मानक विचलन या मीन डेविएशन माध्य विचलन हम लोग फाइंड करते हैं। और इसके लिए जैसे एक फार्मूला आपको अप्लाई करना होता है, उस फार्मूले को आप लोग समझिएगा।
उस फार्मूले में हम एक वैल्यू स्टैंडर्ड डेविएशन को रो से डिनोट करेंगे। रो इज इक्वल टू आपका हो जाएगा under root sigma of x minus x bar का whole square divide by N. ये फॉलो करिए आप लोग, sigma of x minus x bar का whole square divide by N. इसके लिए हमारा सबसे पहला ऑब्जेक्टिव है दिए गए आंकड़ों का मीन फाइंड करना। और मीन क्योंकि एक्स बार का मतलब ही क्या हो जाएगा, जैसे आपको सारे आंकड़े ऐसे दिए हैं एक्स, और हम अभी क्या निकालना है एक्स बार। एक्स बार देखो अभी कैलकुलेट करेंगे, पहले एक्स देखो क्या क्या है, ग्यारह है, चौदह है, पंद्रह है, सत्रह है और अट्ठारह है। चलिए एक्स बार क्या होगा बताइए, एक्स बार ही मीन होगा। एक्स बार क्या होगा, मीन होगा। और मीन क्या होगा, सभी आंकड़ों का जोड़ बटे पदों की संख्या। जोड़िए कितना है, ग्यारह चौदह पच्चीस होता है, पच्चीस पंद्रह चालीस होता है, चालीस बीस साठ, साठ साठ सड़सठ, आठ पच सड़सठ आठ पचहत्तर, ठीक है, सात आठ पंद्रह पचहत्तर, पचहत्तर बटे कितना है बताइए, तीन दो पाँच है, पाँच से भाग करिए पाँच पंद्रह पचहत्तर होता है। तो अब यहाँ पर जैसे डी जो होगा ना एक्स माइनस एक्स बार के रूप में होगा, एक्स माइनस एक्स बार के रूप में होगा। तो आप इसको कैलकुलेट करिए, देखिए कितना आ जाएगा। वही बोला है, इसको डिफरेंस करते जाइए, उसका होल स्क्वायर करके समेशन कर दीजिए और कुछ नहीं। ग्यारह में से पंद्रह घटेगा माइनस चार आएगा, चौदह में से पंद्रह घटेगा माइनस एक आएगा, पंद्रह से पंद्रह घटेगा जीरो, सत्रह से पंद्रह घटेगा दो, अठारह से पंद्रह घटेगा तीन। तो इसका आप करो डी स्क्वायर, यही डी है दरअसल, ये जो एक्स माइनस एक्स बार लिखा ना यही डी है। और डी का होल स्क्वायर कर लीजिए, होल स्क्वायर करेंगे तो सोलह होगा, यह एक होगा, यह जीरो, यह चार, यह नौ। अब इसका समेशन सिग्मा हो जाएगा, सिग्मा ऑफ डी स्क्वायर मतलब ही यही होगा, मतलब सबको जोड़ दें, सोलह चार बीस, नौ उनतीस, एक तीस हो गया, करेक्ट, तीस हो गया। तो अंडर रूट कितना हो जाएगा बताएं, तीस हो गया। डिवाइड बाई आंकड़े कितने हैं बोलिए, आंकड़े आपके पास पाँच है, तो पाँच छंगे तीस, अंडर रूट छः आ जाएगा। यही स्टैंडर्ड डेविएशन होगा जो ऑप्शन नंबर बी में आपको दिया है। मेरे ख्याल से आपको क्लियर हुआ होगा, ठीक है। तो आप इसको पॉइंट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आइए। एक घड़ी की मिनट वाली सुई, एक घड़ी की मिनट वाली सुई डेढ़ सेंटीमीटर लंबी है। दरअसल कभी भी कोई घड़ी बनेगी तो जो मिनट वाली सुई होती है ना, अगर घड़ी घड़ी का चाहे जिस रूप में घड़ी आपको दी जाए, घड़ी का जो डायल होगा वो हमेशा सर्कुलर ही होगा, भले ही अलग अलग तरीके से घड़ी बनाई जाती है। मेन सेंटर होता है, अगर सर्कुलर है तो जाहिर सी बात वृत्त का आकृति हम सोचते हैं, और सेंटर से अगर सरफेस को मिलाने वाली रेखा को रेडियस कहते हैं, और घड़ी की सबसे बड़ी जो सुई होती है वो मिनट की होती है, तो मिनट की लेंथ को ही उसका रेडियस मान लिया जाता है। अगर कहा है घड़ी की जो मिनट वाली सुई डेढ़ सेंटीमीटर लंबी है, तो इसका मतलब इसका जो रेडियस है डेढ़ सेंटीमीटर है। अब कह रहा चालीस मिनट में इसकी नोक, हाँ, कितनी दूरी चल लेती है। इसके लिए एक बात और ध्यान दीजिएगा, जैसे कभी कोई सर्कल है, कोई सर्कल है, यहाँ से ये बात कंफर्म करना बहुत जरूरी है, सर्कल का सेंटर है, इससे इसको मिला दो, रेडियस है, ये भी रेडियस है, ये जो लेंथ है ए, ए सर्कल का आर्क है, चाप है। अब इस आर्क को अगर आपको फाइंड करना है, आर्क लेंथ को अगर फाइंड करना है, तो इसको अगर ए कह रहे हैं, इसको बी, तो सबसे पहले इसको ए बी का कैप डिनोट करेंगे। और आपको पता है अगर पूरा अगर सरफेस सोचा जाए तो जिसे सरकमफेरेंस कहते हैं, परिधि, या परिधि आपकी टोटल कितनी होती है, टू पाई आर.
अब यह टू पाई आर का एक छोटा भाग है जो थीटा से रिप्रेजेंटेड है, तो थीटा यहाँ पर इनके बीच कोण होगा और ये पूरा कोण आपको पता है 360 होता है। तो थीटा जो अपना है वो किसका भाग है, 360 का है, गुणे, और यह लेंथ किसका भाग है, टू पाई आर का है, तो टू पाई आर कर दें। अब आप थोड़ा सा आसान भी कर सकते हैं इसको आर्क लेंथ के लिए, थीटा जैसे जो भी है कोण, अभी फिलहाल इसको ऐसे रखिए, इसको दो से डिवाइड कर दो, 180 हो जाएगा, मतलब pi r theta divide by 180 हो गया, करेक्ट। अब जैसे यहाँ पर चलिए, जो ये प्रश्न आप करने जा रहे हैं, इसने कहा कि जो हमारी घड़ी की जो नोक है, हाँ, जो मिनट वाली हैंड है जो कि एक सौ दशमलव पाँच मीटर लंबी है, वो 40 डिग्री में 40 मिनट में, अब आपको ये पता है कि जैसे कभी भी कोई घड़ी है, घड़ी की जो नोक होती हैं वो कितना कोण, जैसे अब आप यहाँ पर है, अगर सपोज करो टिक टिक करती हुई ऐसे 60 बार जब घूमती है तो एक पूरा रोटेशन कंप्लीट करती है। एक रोटेशन कंप्लीट करने का मतलब 60 मिनट में, जैसे एक मिनट दो मिनट ऐसे घूम करके मतलब एक पूरा रोटेशन जब डन करती है तो 360 डिग्री का कोण बनाती है। मतलब हम सबको पता है कि अगर कोई घड़ी की एक मिनट वाली जो हैंड है 60 मिनट घूमेगी तो 360 डिग्री का कोण बनाएगी। पूरा घूम लिया ना, एक रोटेशन कंप्लीट कर लिया, तो 40 मिनट घूमेगी तो कितना कोण बनाएगी बताइए। 60 से डिवाइड कर दे 6, 40 गुणे छः दो सौ चालीस डिग्री, मतलब यह मिनट की हैंड यहाँ से यहाँ हो गई और उसने ये सरफेस सतह पर इतने सरफेस को कवर भी कर लिया। और यही हमको फाइंड करना, अगर हम इसको ए कर दें, इसको बी कर दें, तो यही लेंथ हमको ए बी का कैप फाइंड करना है। तो यह है आपका कितना, ये है आपका 40 मिनट, लेकिन डिग्री कितना होगा बताएं, 240 डिग्री। 240 डिग्री हमने लिखा 240, 240 डिवाइड बाई कितने का, 360 का, गुणे टू पाई आर कर दें। टू पाई आर मतलब दो गुणे पाई, मतलब आप यहाँ पर लिख सकते हैं, सिंपली लिख दो पाई का मान, इसने हालांकि पाई पाई की तरह यूज किया है, टू पाई आर, आर मतलब 1.5। अब आप इसको काट पीट दीजिए जहाँ पे पॉसिबल हो, जैसे देखिए जीरो खत्म, बारह दूना चौबीस, बारह तीन छत्तीस, ठीक है। यहाँ पर इससे इसको डिवाइड कर दे, पॉइंट फाइव हो गया, पॉइंट फाइव का गुणा दो से करें एक तो टू पाई आ जाएगा। टू पाई इसका राइट सोल्यूशन होगा जो ऑप्शन नंबर आपको सी में दिया है। तो ग्यारहवें क्वेश्चन का option number C right solution है, two pi metre centimetre per second, centimetre है बेसिकली इसकी कंप्लीट लेंथ जो वह चालीस मिनट में कवर कर लेगी, राइट सोल्यूशन है। अब देखिए ये बड़ा अच्छा सा प्रश्न होता है, प्रत्येक धनात्मक पूर्णांक n के लिए, n मतलब एक संख्या है जो कि प्राकृतिक ही होगा, पॉजिटिव इंटीजर्स की ही होगा, इकतालीस की पावर n माइनस चौदह की पावर, अपवर्त्य है मतलब इनरिड्यूसिबल, अपवर्त्य है एक अपवर्तक है मतलब एक फैक्टर है, किसका है इसको देखिए समझिएगा। अब जैसे हमने लिखा कि इकतालीस की पावर n है माइनस चौदह की पावर n है, अब n का मान इसमें आपको पुट करना होगा, एक पॉजिटिव इंटीजर्स के रूप में सबसे पहले आपको एक मिलेगा, एक पुट करिए तो इकतालीस माइनस की पावर एक होगा और चौदह की पावर एक होगा। तो इकतालीस से अगर हम चौदह घटाते हैं तो ग्यारह से चार सात होता, तीन से सत्ताईस आएगा। राइट सोल्यूशन सत्ताईस का है, ऑप्शन नंबर बी है, सत्ताईस का एक अपवर्त है, ठीक है, एकदम राइट राइट सोल्यूशन है, कोई डाउट की बात नहीं है।
अच्छी तरह से फेंटी गई बावन ताश के ताशों की एक गड्डी में से एक ताश खींचा जाता है, एक ताश खींचा जाता है। प्रत्येक परिणाम सम संभाव्य हो तो इसकी प्रायिकता क्या है कि ताश ईंट डायमंड नहीं होगा, ईंट या डायमंड नहीं होगा। आप समझो इसका सिस्टम क्या है। ताश में कुल बावन पत्ते होते हैं, बावन को अगर डिवाइड करो, ध्यान से देखना, दो पार्ट में, छब्बीस ब्लैक सूट होता है और छब्बीस ही रेड होता है। और छब्बीस में भी ध्यान दीजिएगा क्या स्थिति होगी, तेरह आपका अगर ब्लैक है, ब्लैक है तो उसमें दो नाम होते हैं, एक क्लब होता है एक स्पेड होता है, तेरह क्लब तेरह स्पेड। और इसी प्रकार से यहाँ पर तेरह क्या होता है, हार्ट होता है, तेरह डायमंड होता है। अब इसने हमसे कहा कि इस प्रश्न में कि अच्छी तरह से जो well shuffled pack of the fifty two playing card हैं, प्रत्येक परिणाम सम संभाव कुछ कभी भी कोई आ सकता है, तो इसकी क्या प्रायिकता है कि ताश जो है ईंट अर्थात डायमंड, डायमंड कहाँ पर होगा, ए तेरह, मतलब ये डायमंड इसी में एक तेरह हार्ट है, तेरह ही डायमंड होते हैं। तो तेरह जो इसने पूछा है कि डायमंड नहीं होगा, तो अगर डायमंड होने की प्रायिकता आपसे पूछा होता कि वह डायमंड है, तो P of diamond is equal to इसकी वैल्यू, क्योंकि प्रोबेबिलिटी क्या होता है इसके पहले भी बताया मैंने आप लोगों को, P of A is equal to N of A divide by N of S होता है। आपके फेवर में तेरह है, अगर होने की बात करता कि डायमंड है तो उसकी प्रायिकता क्या है, तो हम तेरह लिखते डिवाइड बाई कितना होता फिफ्टी टू, अर्थात हम इसको एक बटे चार लिखते। ये होने की होता, ना होने की। अगर होने की प्रायिकता आपको पता है तो ना होने की प्रायिकता एक माइनस एक बटे चार कर दें तो तीन बटे चार आएगा। या ना होने की बात ऐसे ही कर रहा था तो आप इसको छोड़कर बाकियों को ले लीजिए, ना होने के लिए डायमंड छोड़ दीजिए, बाकी क्लब हार्ट स्पेड तो है ही है। तो ये लोग तेरह दूना छब्बीस, तेरह तिया उनतालीस बटे बावन होता, तो तेरह तिया उनतालीस, तेरह चौके बावन, ना होने के लिए कितना हो जाता तीन बटे चार, ऑप्शन नंबर बी हो जाता। इस हिसाब से इसका राइट सोल्यूशन थर्टीन का आपके सामने है। चौदह, पी क्यू और आर एक कार्य को क्रमशः छः घंटे, आठ घंटे तथा पंद्रह घंटे में पूरा कर सकते हैं। पी करता है छः घंटे में, जैसे हम कोई काम को छः, अच्छा ये बहुत बढ़िया होता है कि आप किसी काम को करें और ज़्यादा समय लें तो आप कमज़ोर हैं, ये तो जनरल बात होती है ना। अगर पी किसी काम को करता है छः घंटे लेता है, क्यू आठ घंटे लेता है, तो पंद्रह घंटे आर लेता है, तो सबसे मजबूत सबसे क्षमतावान व्यक्ति पी है। उन्होंने एक काम किया, साथ साथ पूरा किया और पारिश्रमिकी के तौर पर प्रत्येक को मिलाकर नौ हज़ार चार सौ साठ रुपये प्राप्त किया, दिया गया, भुगतान किया गया। उनके पारिश्रमिकी हिस्से में उनके पार्ट्स क्या हैं, मतलब उनको कितने कितने रुपए की मजदूरी मिली। हमेशा जो मजदूरी बढ़ती है वो आपके इनपुट पर अर्थात आपकी एफिशिएंसी पर डिपेंडेंट होती है, आपकी क्षमताओं पर निर्भर करती है। और क्षमता देखिए कैसे निर्धारित होता है। क्षमता मतलब यूनिट डन, मतलब work done in the unit time, एक यूनिट समय में किया गया कार्य ही क्षमता होती है। जैसे पी किसी काम को छः घंटे में करता है, क्यू किसी काम को आठ घंटे में करता है, आर उसी काम को पंद्रह घंटे में करता है। अब ऐसे में टोटल वर्क डिसाइड कर लीजिए, एक संख्या सोचिए जो प्रत्येक से कट जाए, छः से आठ से पंद्रह से कट जाए, तो मेरे ख्याल से वो आपकी संख्या एक सौ बीस होगी।
अगर 120 है वह संख्या, तो आप प्रत्येक से डिवाइड कर करके उनकी इफिशियंसी अर्थात कार्यक्षमता निकाल दीजिए। छः से भाग करें तो इसकी क्षमता हो गई बीस, आठ से भाग करें तो इसकी क्षमता पंद्रह, पंद्रह से भाग करें तो इसकी क्षमता आठ। ये इनकी क्षमताएं हो गई, मतलब यूनिट समय में किया गया कार्य। देखिए जो सबसे कम समय लगाया था सबसे ज़्यादा कार्य कर रहा है। इसी अनुपात में ही पैसे का डिस्ट्रीब्यूशन होगा, बंटवारा होगा। तो जोड़िए बीस पंद्रह पैंतीस आठ तिरालीस होता है, ये क्षमता है। तिरालीस बराबर चौरानवे साठ है, एक बराबर तिरालीस दूना छियानवे, तिरालीस दूना, देखिए यहाँ से डिवाइड करिए, तिरालीस एक के तिरालीस, ठीक है। जैसे अगर हम इससे इसको भाग कर देते हैं, आ, इसको किसको क्या नाम है इसका आपका चौरानवे साठ है ना, चौरानवे साठ है, और हमारे पास ये वैल्यू है तिरालीस, तो अगर हम डिवाइड करते हैं तो मेरे ख्याल तिरालीस दूना छियासी होता है, छियासी, फिर हम लोग यहाँ पर दो बार लेकर जाते हैं, छियासी और छियासी चार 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 आठ हो, चार हो गया हमारे पास, छियालीस तिरालीस, फिर तिरालीस दूना छियासी, ये जीरो हो जाएगा, करेक्ट है। तो आपका एक का मान 220 हो गया और प्रत्येक के हिस्से की वैल्यू हमें निकालनी है। जब एक का मान आपका 220 है तो पहले ही P का हिस्सा बता दें कितना होगा, P का मान 20 है ना, तो 20 से गुणा करें तो बाईस दूना चौवालीस है, चौवालीस सौ है। Q का हिस्सा कितना है, 15 है, पंद्रह शून्य शून्य, पंद्रह दूना तीस, पंद्रह दूना तीस, तीन तैंतीस है। और R का हिस्सा कितना है, आठ है, शून्य है, आठ दूना सोलह है, आठ दूना सोलह है, सत्रह सौ साठ है। तो चौवालीस सौ तैंतीस सौ, चौवालीस सौ तैंतीस सौ, सत्रह सौ साठ, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट सोल्यूशन है, ठीक है। इस प्रकार से पारिश्रमिकी का बंटवारा होगा। गलती से किसी ने छः आठ चौदह पंद्रह इस हिसाब से बांट दिया तो गलत हो जाएगा। आपको क्षमता निकालनी पड़ेगी, क्षमता के आधार पर डिस्ट्रीब्यूशन होगा, बंटवारा होगा। लास्ट देख लीजिए, हम आज के सेशन में पंद्रह ही प्रश्न ले रहे हैं, जिससे कि हम अगले सेशन को और बेहतर कराएं, मतलब और ज़्यादा प्रश्नों को लें, कंप्लीट कर दें। कल तक यह सेशन आपका डन हो जाएगा, यह पूरा पेपर TRE 2.0 का डन होगा। दो प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग 410 है। दो प्राकृतिक संख्या है, वर्गों का योग 410 है। बड़ी संख्या का वर्ग छोटी संख्या के के 26 गुने में से तीन जोड़ने पर मिलता है। तब उन दो संख्याओं का अंतर पूछ रहा है। आपको देखिए थोड़ा सा कंफ्यूज तो किया ही भाई, बड़ा प्रश्न है, लेकिन हम चाहेंगे दिमाग लगा करके इस प्रश्न को आसानी से और इजीली कर सकते हैं। जैसे पहले दो प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग A square plus B square बराबर 410 है। अब इसमें कौन बड़ा है कौन छोटा है don't know, मुझे पता नहीं है, लेकिन फिर भी हम किसी को मान सकते हैं। जैसे उसने कहा यदि बड़ी संख्या का वर्ग, बड़ी संख्या मान लो ए ही है, ए का वर्ग छोटी संख्या के 26 गुने, छोटी संख्या का बी मानना पड़ेगा, 26 कर दो 26 बी में तीन जोड़ने से मिलता है। ए स्क्वायर बराबर twenty six B plus three कर देते हैं, ठीक है। अब इस हिसाब से पैटर्न बन गया। अब हमको कहा है कि तब उन दो संख्याओं का अंतर पूछ रहा है, तो ए स्क्वायर की जगह पर आप इतना पुट कर दीजिए, मतलब अगर हम ए स्क्वायर की जगह पर क्या पुट कर दें, छब्बीस बी प्लस तीन पुट कर दें, तो लिख दीजिए आप छब्बीस बी प्लस तीन प्लस बी स्क्वायर बराबर चार सौ दस कर दिया।
बी स्क्वायर लिखिए प्लस ट्वेंटी सिक्स बी लिखिए, प्लस तीन है इधर ही आएगा तो माइनस चार सौ सात होगा, बराबर आपका कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब इसको थोड़ा समझ लीजिए कि यहाँ पर एक द्विघात समीकरण की तरह बन गया, द्विघात समीकरण की तरह बन गया। और द्विघात समीकरण के हिसाब से आप इसको प्लान करेंगे तो कैसे होगा, जैसे 407 है, 407 का ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन जिसका योग या अंतर 26 हो जाए तो 11 से कट रहा है, सात चार ग्यारह, देखो 11 से कट रहा है, 11 में कितने का गुणा कर दें या कितना जोड़ दें कि 26 हो जाए, 15। 11 में अगर मैं 15 जोड़ता हूँ और 17 घटाता हूँ, सैंतीस से 11 को घटाता हूँ, दोनों तय हो जाएगा। तो इसका मतलब श्योर है कि 15 जोड़ने से तो होगा नहीं, तो बी स्क्वायर प्लस अगर मैं लिख दूँ सैंतीस माइनस ग्यारह बी माइनस चार सौ सात होगा, करेक्ट है, बराबर जीरो। अब यहीं से हम लोग यहाँ पर क्या कर लें, बी स्क्वायर प्लस सैंतीस बी माइनस ग्यारह बी माइनस चार सौ सात। अब आप इसको क्या कर सकते हैं बताइए, यहाँ से कॉमन करिए बी, तो बी कॉमन करने ही बी प्लस सैंतीस आएगा और वहाँ से ग्यारह कॉमन करने से बी प्लस सैंतीस आएगा। एक तो बी का मान तय हो गया कि ग्यारह आएगा। अगर बी का मान ग्यारह है तो ए स्क्वायर कितना हो जाएगा, छब्बीस गुणे ग्यारह प्लस तीन, ग्यारह छः के छाछठ, ग्यारह तीन तैंतीस। हमसे क्या पूछा है, हमसे संख्याओं का अंतर पूछा है, अभी कर दे रहे हैं। ग्यारह छः के छाछठ, ग्यारह दूना बाईस, छः अट्ठाईस है, प्लस तीन कर दें तो दो सौ नवासी है। दो सौ नवासी का वर्गमूल क्या होगा, क्योंकि ए स्क्वायर का मान है ना ये, भाई ए स्क्वायर का मान अगर दो सौ नवासी है तो ए का मान सत्रह हो जाएगा और सत्रह और ग्यारह का डिफरेंस कितना होगा, छः। राइट सोल्यूशन इसका छः है, ठीक है, राइट सोल्यूशन इसका क्या है, छः है। आप लोग देख लीजिएगा, कंफर्म हो गया होगा और ऐसे प्रश्न आप लोग कर भी सकते हैं। कुछ दिमाग में लगा सकते हैं इधर उधर सोच करके, लेकिन ठीक है, ऐसा भी पैटर्न फेस करने को मिल सकता है मेन पेपर में, कोई बड़ा मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत बड़ा। तो अभी फ़िलहाल हम लोग आज यहीं पे ब्रेक करेंगे पंद्रह पर, और बाकी के सत्र में जो अगला आएगा कल, उसमें हम बचे हुए प्रश्नों को कंप्लीट करेंगे। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच. कैसे आप लोग समझ पा रहे हैं नहीं पा रहे, किसी भी प्रश्न में कोई डाउट हो तो कमेंट जरूर करें। बाकी मुलाकात अगली क्लास में होगी, अभी के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच, धन्यवाद सभी को।